हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के हम इस वीडियो में जानेंगे बेटा होने के क्या-क्या लक्षण होते हैं और बहुत ही आज का वीडियो स्पेशल होने वाला है, ख़ास होने वाला है। और बेटा होने के कई ऐसे डिफरेंट बहुत ही अलग आपको लक्षण बताने वाली हूँ जो लक्षण काफ़ी हद तक सही और सटीक बैठे हैं। और कई महिलाओं ने मुझे कमेंट्स करके बोला भी है कि हाँ, ये लक्षण उनके ऊपर सही बैठा है तो उन्हें baby boy हुआ है। हालांकि इनमें से एक या दो लक्षण मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन इनमें कुछ और अलग-अलग लक्षण ऐड करूँगी ताकि आप वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। और आपके जो मन में बहुत सारे डाउट्स चल रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, वो क्लियर हो सके और आपकी जिज्ञासा कम हो सके। तो मेरा ये pregnancy का जर्नी भी है जो हमने फर्स्ट pregnancy में अपने आप को pregnancy में महसूस किया था, वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और कुछ हमारे सब्सक्राइबर का भी कमेंट्स था जो मैं उनका जो सिम्टम्स देखे थे pregnancy में, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इसको आपको सही जानकारी लेने के लिए वीडियो को देखना होगा पूरा, ताकि आपको इजीली सही जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट और पहला लक्षण है जो अक्सर अधिकांशतः महिलाओं को pregnancy के दौरान देखने को मिलते हैं, और ये लक्षण 110% अधिकांशतः महिलाओं पे सही भी बैठे हैं और उन्हें baby boy भी हुआ है, क्योंकि यह लक्षण baby boy का ही है। जैसे कि pregnancy के दौरान बहुत यानी कि कम नींद आना। यदि आपको बहुत कम नींद आता है तो ऐसा माना जाता है कि आपके जो गर्भ में पल रहा शिशु है वह एक baby boy है, क्योंकि baby boy जब मुझे था तो उसमें मुझे नींद बहुत कम आती थी, ना के बराबर। नींद ना आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि आप देर तक मोबाइल या लैपटॉप यूज करते हैं, तो कोशिश करें कि मोबाइल और लैपटॉप से थोड़ी दूर रहने की, तो अच्छी नींद आ सकती है। दूसरी बात यह है कि आपको pregnancy के दौरान देखने को मिले होंगे, अक्सर महिलाओं में यह देखा जाता है, जैसे कि आपका चेहरे में बहुत ज़्यादा बदलाव आना। जी हाँ, आपने सही सुना। अक्सर आपको जब pregnancy कंफर्म करते हैं आप, तो चेहरे में बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपका नोज मोटा हो जाना, यानी कि नाक। यदि आपको नाक में बदलाव आया है तो ऐसा माना जाता है कि गर्भ में पल रहा शिशु एक बेबी गर्ल है। वही आपको नाक पर कोई बदलाव नहीं आया है तो ऐसा माना जाता है कि गर्भ में पल रहा शिशु baby boy है। चलिए अगले सिम्टम्स की तरफ बढ़ते हैं। यदि आपका फेस डल हो गया है, काले पड़ गए हैं, खूबसूरती यानी कि आपका कम हो गई है, तो यह एक baby boy होने का निशानी माना जाता है। इसके अपोजिट यदि आप काफ़ी खूबसूरत हो गए हैं pregnancy के दौरान तो यह एक बेबी गर्ल होने का निशानी माना जाता है। यह जो भी लक्षण मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, यह मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है और कुछ हमारे घर के बड़े बुजुर्गों का अनुभव है, कुछ हमारे दीदी भाभी का अनुभव है जो उन्होंने pregnancy के समय देखा था। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी और प्रेग्नेंट महिलाएं जो हैं उन्हें हेल्प मिल सके। और वीडियो बनाने का कोई इरादा नहीं आपको जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देना, सिर्फ आपकी जिज्ञासा को कम करने के लिए वीडियो बनाई जा रही है। Thanks for watching.